भाई बॉलीवुड रिवाइव हुआ या नहीं ये तो पता नहीं, बट भूषण कुमार और टी सीरीज की बल्ले बल्ले हो गई है। मतलब केवल 100 करोड़ की एक ये बजट की मूवी और पहले ही दिन 119 करोड़ वर्ल्ड वाइड कमा चुकी है, तो आप यहाँ से सोच सकते हैं कि ये मूवी कितनी आगे जाएगी। मूवी ने इंडिया में हिंदी बेल्ट में कमाए हैं करीब चौवन करोड़ रुपए और अगर पूरे ऑल ओवर इंडिया की बात करें तो चौसठ से पैंसठ करोड़ रुपए, वही वर्ल्ड वाइड 119 करोड़ रुपए। तो हालांकि ये जवान मूवी से कम है जो कि शाहरुख खान की मूवी थी, बट उस मूवी का बजट 300 करोड़ था और वो शाहरुख खान थे भाई, उनके साथ अगर आपका नाम जोड़ा जा रहा है इसका मतलब आप सोचिए कि मूवी कितनी आगे जाएगी। और साथ के साथ सबसे बड़ी बात यह है कि मूवी का जो रिव्यू है वो काफ़ी अच्छे रहे हैं, वर्ड ऑफ माउथ लोगों ने काफ़ी अच्छा बताया है इस मूवी को, जिसके बाद एक्सपेक्टेड है कि आज सैटरडे है, संडे है, तो मूवी का जो कलेक्शन है वो मे बी साठ करोड़ या सत्तर करोड़ के आगे भी जा सकता है संडे को, तो जिसके बाद ये मूवी काफी बड़ी हिट हो जाएगी। और सभी को पता है कि रणबीर ranbirkapoor ने भूषण कुमार जो टी सीरीज के ओनर है और जिन्होंने इस मूवी को प्रोड्यूस किया है, उनको हेल्प करने के लिए अपनी जो फीस थी एक मूवी की वो सत्तर करोड़ लेते थे, तो उसको घटाकर इस मूवी के लिए पैंतीस करोड़ कर दिया गया था। तो आप सोचिए कि पैंतीस करोड़ लिए थे तो ऐसा भी हो सकता है कि भूषण कुमार और पैंतीस करोड़ वापस अब रणबीर कपूर को दे दें, क्योंकि जिस हिसाब से मूवी ने कमाई की है उस हिसाब से तो मतलब पैंतीस करोड़ तो नहीं, उससे कहीं ज़्यादा ही डिजर्व करते हैं रणबीर कपूर। खैर साथ के साथ बता दें कि इस मूवी में बॉबी देओल का किरदार है वो काफ़ी खतरनाक है। हालांकि उनका जो स्क्रीन टाइम है वो लगभग नौ से दस मिनट का है, तो वो काफ़ी कम है, बट जो स्क्रीन टाइम है उसमें जो वॉयलेंस है, जो रेज है, वो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से देखने को मिलेगी। और साथ के साथ बॉबी देओल के बारे में हम एक और बात कहना चाहेंगे कि Bobby Deol is ageing like a fine wine. मतलब आप सोचिए कि जिस तरीके से वाइन होती है वो अगर टाइम के साथ और पुरानी होती है तो और अच्छी होती जाती है, उसी तरीके से इनके साथ है। और क्योंकि बॉबी देओल जितने हैंडसम इस मूवी में लग रहे हैं, शायद ही मतलब रणबीर कपूर भी उतने हैंडसम नहीं लग रहे जितने ये इस मूवी में हैंडसम लग रहे हैं। तो ये मूवी आगे क्या कमाल दिखाती है और पाँच सौ करोड़ पार करती है या छह सौ करोड़ पार करती है या सात सौ करोड़ पार करती है, उसको जानने के लिए हमारे चैनल को देखते रहिए। धन्यवाद।